हेलो दोस्तों वेलकम टू डिएश्डी कार्स और भाई आज के वीडियो में बात करेंगे दे ओल न्यू मारुत्ती ब्रेजा 2022 के बारे में और ये मैगमा ग्रे कलर मारुत्ती ब्रेजा का आप लोगों के सामने है वैगनार भी मैगमा ग्रे में काफी ज़्यादा बिखती है और ये कहें की वैगनार का टूप सेलिंग कलर है मैगमा ग्रे तो ये कलर ब्रेजा में क्या कुछ कमाल करेगा और इस कलर में गाड़े की कैसी क्या लुक लग रही है वो आप भाई कमेंट करके जरूर बता देना मुझे तो ये कलर वाकही में काफी बढ़ीय लगा क्यूकि मैगमा गरे कलर में वैगनार जब दिखती है तो बहुत ज़्यादा रोड़ पे दिखती है क्योंकि वही कलर सबसे ज़्यादा बिखता है फ्रंट लुक की अगर बात करें मारुत्ती ब्रेजा की तो पहले से काफी अलग यहां पे आपको मिलती है VXI variant में Halogen Projector Head Lamps आपको मिल जाते हैं Silver Garnis का यूज किया गया है Parking Light और जो Turn Indicator है वो आपको यहां पे मिल जाता है Fog Lamps इस variant में आपको नहीं मिलते हैं और नीचे कोई भी Silver Color की जो Skid Plate है वो आपको नहीं मिलती है इस गाड़ी में Gray Stone के साथ में जो Grill है वो मिलती है और उपर Chrome Finish का भी जो यूज है वो आपको गाड़ी में मिल जाता है और VXI variant की जो कीमत है वो काफी जादा है उस हिसाब से जितने की इस गाड़ी में features हैं लेकिन फिर भी काफी लोग भाई VXI variant को पसंद कर रहे हैं और वो इसलिए कि सारी चीजें जो है वो आपको company fitted यहाँ पर मिल जाती है बाहर से accessory वगरा लगवाने पर जो warranty है उसके खतम होने का डर होता है और अगर fitting सही से नहीं होई तो आपकी गाड़ी में भाई दिक्कते आनी सुरू हो जाती है तो अगर आप भी अपनी गाड़ी में company fitted accessories लेना चाहते हैं तो भाई VXI variant की तरफ आप जा सकते हैं VXI variant में आपको 16 इंच के black color के steel rim और wheel cover के साथ में tires मिल जाते हैं चोड़ी चोड़ी जो क्लेडिंग है वो गाड़ी के चारों तरफ आपको मिलती है 200 mm के ground clearance मिल जाती है ABS और EBD के साथ में rear में drum और front में disc brakes आपको मिलते हैं बोडी color में ही ORVM से दिये गए और LED turn indicator उने के उपर place किये गए A, B और C तीनों ही pillars आपको black out किये हुए इस गाड़ी में मिल जाते हैं बोडी color में ही door handles मिलते हैं और अगर side look की बात करें तो side से भी देखने पे काफी बढ़िया look आपको ब्रेजा की मिलती है और यह है आप लोगों के सामने मारुत्ती ब्रेजा की rear look और magma gray color में कैसी का look लगती है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं LED में ही जो tail lamps हैं वो आपको मिलते हैं split tail lamps, turn indicator और जो back gear की light है वो पीछे आपको मिल जाती है black color में आपको lower bumper मिलता है जिसके की उपर parking sensors और जो reflectors है वो place किये गए कोई भी reverse camera आपको गाड़ी में नहीं मिलता है ब्रेजा की जो बैजिंग है वो पीछे दी गई है और defoggers आपको VXI variant में मिल जाते हैं VXI में ये feature आपको नहीं मिलता है और शायद नहीं आप बाहर से इसको add करा सकते हैं आपको smart hybrid की जो बैजिंग है वो भी मिल जाती है क्योंकि इस गाड़ी में smart hybrid की जो technology है वो यूज की गई है और एक extra battery core driver seat के नीचे आपको मिल जाती है चाबी की बात करें तो remote control दोनों ही चाबीयां आपको मिल जाती है लोक और उनलोक बटन के साथ में कोई भी requesting sensor आपको नहीं मिलता है दरवाजे पे black color का जो interior है वो दरवाजे पे मिलता है fabric type material का जो use है वो दरवाजे पे किया गया है चारों ही power windows मिल जाती है power adjustable और power foldable ORVMS आपको मिल जाते हैं और ये बटन दबा के आप ORVMS को fold unfold कर सकते हैं चारों ही power windows मिल जाती है और जो driver window है वो one touch up, one touch down और anti pinch feature के साथ में आपको मिल जाती है bottle holder छोटा मोटा समान रखने की जगे है और जो speaker है वो भाई दरवाजे पे आपको मिल जाता है अंदर चलें तो driver sheet की height adjust करने का जो option है वो भी आपको VXI में मिल जाता है और ये चीज़ भी शायद आप बाहर से अपने गाड़ी में ना लगवा पाएं तो अगर इन चीज़ों की आपको ज़रुत है तो आप भाई VXI variant ही लें adjustable head rest के साथ में fabric seats आपको गाड़ी में मिलती है उस हिसाब से जो dashboard की look है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हैं कि silver finish का काफी ज़्यादा use किया गया है driver के right side में traction control का button idle start stroke का button और जो light के controls है वो दिये गए silver finish के surrounding के साथ में AC vents आपको मिल जाते हैं और यह है इस गाड़ी का MID meter जो की semi digital आपको मिलता है speedometer और rpm meter analog दिखते हैं उसके अलावा बाकी की जो सारी informations हैं वो आपको digitally दिख जाती है और जो battery का निसान है वो भी आप यहाँ पे देख पा रहे हैं यानि कि जो co driver sheet के नीचे battery रखी गई है वो कितनी charge है वो यहाँ पे आपको पता लग जाता है outside temperature display भी आपको यहाँ पे MID में दिख जाती है और जो time है वो भी digitally आप देख सकते हैं दोनों तरफ nobs दी गई है जिससे कि MID की सारी details आप चेक कर सकते हैं steering की बात करें तो sound controls और telephonic controls के साथ में जो steering है वो आपको मिलता है chrome finish का बढ़िया use किया गया है d cut shape steering आपको मिलता है और dual airbag के साथ में गाड़ी आती है cruise controls आपको इस गाड़ी में भाई नहीं मिलते हैं वो आपको ZXI या top model में ही मिल सकते हैं steering की बात करें तो steering को आप tilt adjust कर सकते हैं telescopic adjustment का कोई भी option आपको यहाँ पे नहीं मिलता है center console पे चलें तो आपको मिलता है 7 इंच का touchscreen infotainment system 4 speakers के साथ में यह system android auto apple carplay और usb bluetooth आधी features से connect हो सकता है तो यह काफी अच्छी चीज आपको यहाँ पे मिलती है कि company fitted जो stereo है वो गाड़ control आपको VXI variant में मिल जाता है जबकि LXI में आपको manual climate control मिलता है और सारे जो buttons है वो यहाँ stylus आप देख सकते हैं USB और 12 volt का जो accessory outlet है वो गाड़ी में दिया गया है चोटा मोटा समान रख सकते हैं 5 speed manual transmission के साथ में गाड़ी आती है दो cup holder चोटा मोटा समान रखने की जगे है और पीछे भी आपको चोटा मोटा समान रखने की जो जगे है वो मिल जाती है normal glow box compartment आपको यहाँ पर मिलता है manually adjustable day night IRVM दिया गया है front में आपको microphone दिया गया है लेकिन front light आपको 20 गाड़ी में भी नहीं मिलती है co driver side में आपको vanity mirror है वो flip cover के साथ में मिल जाता है foldable grab handles दिये यह यह था इस गाड़ी का front cabin VXI variant में काफी अच्छी जो look है dashboard की वो आपको मिलती है silver finish के साथ में rear की बात करें तो rear दरवाजे पे भी black color का interior मिलता है black color में door handles दिये गए पावर window का control bottle holder और जो speaker है वो आपको पीछे दरवाजे पे भी मिल जाता है और भाई यह है इस यह ब्रेजा की space काफी बढ़िया मिलता है adjustable headrest आपको मिल जाते है center armrest या जो cup holders है वो आपको नहीं मिलते है और ना ही rear parcel tray आपको यहाँ पे मिलती है bench fold seat आपको मिलती है जो की सिर्फ इतना ही fold हो सकती है अगर space की बात करें तो मारुत्ती ब्रेजा में जो space है वो भाई पू यह कमी भी मारुत्ती ने भाई यहाँ पे पूरी कर दी है rear seat पे बैठने के बाद जो dashboard की look है वो कुछ आपको इस तरीके की दिखती है stereo वगेरा है जो silver finish का use है उससे काफी बढ़िया जो dashboard की look है वो आपको भाई ब्रेजा में लग सकती है अब बात कर लेते हैं मारुत्ती जाके boot की तो requesting sensor के साथ में जो boot है वो आपको मिल जाता है 328 लिटर का boot space ब्रेजा में दिया गया है तो boot space के मामले में काफी बढ़िया गाड़ी आपके लिए साबित हो सकती है child seat anchor mount points आपको मिल जाते हैं दोनों ही side में space मिलता है hanging hook मिलता है लेकिन जो light है वो आपको का spare wheel जो की black color का steel rim है size में और color में बाकी के tires जैसा ही आपको यहाँ पे मिलता है front से लेके rear तक की जो गाड़ी की look है वो यहाँ से आप देख सकते हैं कि adjustable headrest लगने से कितनी अलग look हो जाती है क्योंकि LXI में आपको किसी भी तरह का headrest seat पे नहीं मिलता है पीछे overall rear look की अगर 37 mm torque और 20.15 km per liter के miles के साथ में 4 cylinder 1.5 liter K15C smart hybrid petrol engine use किया गया जो की बड़िया power भाई गाड़ी को दे सकता है जो dual battery के placement है वो भी यहाँ bonnet पे sticker चिपका हुआ है यहाँ से आप अच्छे से समझ सकते हैं engine guard आपको मिल जाता है और जो bonnet में damping है वो भी आपको VXI variant में मिल जाती है और जो quality है वो भी पहले से शायद कहीं न कहीं भारी की गई है क्योंकि जो bonnet है वो काफी जादा heavy आप feel कर सकते हैं अगर आप भी गाड़ी का bonnet खोलते हैं और वेगनार के side में खड़ी है गाड़ी तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि color बिलकुल same to same दोनों ही गाड़ियो में जो फरक मिलता है वो मिलता है लगबग डेड़ लाग का और उस हिसाब से जो features हैं वो शायद VXI variant में नहीं है लेकिन फिर भी अगर आपको rear defoggers चीए, touchscreen चीए, company fitted, four speakers चीए, company के driver seat height adjustment के साथ में चीए, rear seat के headrest चीए, electrical foldable ORVMS चीए, auto climate control चीए, तो आप 20 सीधे सीधे VXI variant की तरफ जा सकते हैं, क्योंकि इन में से कई चीजें आप after market नहीं लगवा सकते हैं, और after market लगी हुई कई सारी चीजें बाद में भाई, दिक्कत भी देने लग जाती है, ये भी एक बड़ा fact है, तो अगर आपका budget कम है, तो आप LXI variant ले लिजिए, और showroom से ही, जो stereo वग आप LXI लेते हैं, VXI लेते हैं, क्योंकि पैसा आपका है, तो choice भी भाई आपकी ही होगी, मैंने LXI का भी review डाला हुआ, अगर वो आप देखना चाहते हैं, तो चैनल पर देख सकते हैं, और VXI के तो खेर दो-दो reviews मैंने डाले हैं, तो भाई ये ही था आज का वीडियो, अगर वीडियो अच्छा लगाओ, तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और मुझे अपना स्पोर्ट देते रहना, वीडियो को एंड तक देखने के लिए थैंक्यू दोस्तों